लोगों के लिए आज का दिन मर्धियम रहेगा पुला राशी नोकरे विवसाई के छेत्र में काले छेत्र में दिन के शुरुआ की दोर में ही आज आपको बहुत ही अच्छा समाचार होई सकता है पुरोकाल में आपके द्वारा किये वे निवेश का आज बहुत ही अच्छा परिणाम राफ्त हो सकता है आपको आशा से ज्यादा धनलाब मिले ऐसे सकारात्मक गरह योग बने हुए है व्यापार व्यवसाइब के ख्षत्र में आज आपके द्वारा निवेश किया जा सकता है कोई नया व्यवसाइब प्रकल्प आज शुरू हो सकता है या आज आपके द्वारा व्यवसाइब के ख्षत्र में आतिम रूप से निवेश हो सकता है शेरबादार में निवेश के लिए भी दिन अनुकूल और सकारात्मक है आज निवेश करने से आपको धनलाग हो सकता है सुझ बुच के साथ निवेश करें आवश्कता से ज्यादा आर्थी जोके ना उठाए जिनके उत्रा अगनाई किसी प्रकार का अतस्मिक खर्च आपको आ सकता है इस वज़े से आई और खर्च के भी संतुलन बनाये रखने के आपके प्रयास आज संपुर्ण रुप्से सपल ना हो ऐसा संबव है बढ़ते होगे खर्च को लेकर आज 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 ज्यादा विचार सील रहेंगे खर्च को नेंदरन में रखने के लिए आज आज आपके द्वारा विश्य चुरुप से कार्य किये जा सकते है या कोई ग्योजना बनाई जा सकती है पारिवारिक जीवन आनंद दाई रहेगा पारिवार जोनों से आपके रिष्टे सामाने रहेंगे पुरानी समस्या समाप्त होगी बहुत लंबे अंतराल के बाद दूर के रिष्टेजारों से संपर्पो हो सकता है स्वास्ते के मामले में कुछ अर्थक समस्तिया संभव है दिन के उक्तरार्थ में आपको आरुबी से जुड़ी हुई कुछ समस्तिया हो सकती है इस वज़े से आपके कुछ दार में किया सामाजिक कारिया गिनमित रह सकते है या अजूरे रह सकते है महिला वर्ग के लिए दिन आनंद आई और सकारात्मग रहेगा स्वास्ते से जोड़ी हुई शोड़ी समस्या संबव है विद्यार्थी वर्ग के लिए दिन सबलता देने वाला सावित होगा पुरों काल में किये वे कार्यों का अच्छा परिणाम मिलेगा मुद्ब व्यक्तियों के लिए दिन समी तरह से आनंद आई रहेगा तोल मिलाकर तूला राश्य वाले लोगों के लिए आज का दिन अच्छा परिणाम